Hello friends, welcome to Krishna creation. आज मैं आपको एक coller blouse की कटिंग बताने जा रही हूँ और उसके लिए जो मेज़रमेंट है वो इस तरह से है। यहाँ पर लेंथ हम लेंगे 14 इंच, चेस्ट 38 इंच है, वेस्ट यानी कमर का नाप इसमें है 32 इंच, शोल्डर यहाँ पर है 15 इंच, आर्म होल 16 और फ्रंट का नेक मैं लूँगी 6 इंच तक। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर मैंने जो अस्तर का कपड़ा लिया है वो है 38 इंच अर्ज का और मैंने ये एक मीटर कपड़ा लिया है। उसके साथ ही ये है बेंगलोरी सिल्क कपड़ा जो साड़ी में से ब्लाउज निकलता है वही है ये। तो मैं यहाँ अस्तर के ऊपर मार्किंग करूँगी पहले। तो देखिए यहाँ पर मैंने अस्तर के कपड़े को डबल फोल्ड करके बिछा लिया है और आपने इसका पिक देखा, ये एक coller blouse है। तो यहाँ पर हम उसी हिसाब से इसकी मार्किंग करते हैं। लंबाई यहाँ 14 इंच रेडी है तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ 15 इंच और यहाँ मैं पहले बैक का पीस ड्रॉ कर रही हूँ। अब देखिए इसमें है शोल्डर 15 इंच तो उसका हाफ हो जाएगा 7.5। हम यहाँ पर फुल शोल्डर लेंगे क्योंकि ये coller blouse है। अब देखिए आर्म होल भी मैं यहाँ से ले रही हूँ 7.5। अब चेस्ट का फोर्थ पार्ट आपको यहाँ से लेना है तो हम लेंगे 9.5 और यहाँ पर 1.5 इंच में मार्जिन ले लूँगी। आप यहाँ पर 2 इंच का मार्जिन भी ले सकते हैं। अब कमर का नाप तो 32 का फोर्थ पार्ट होगा 8 इंच, 1 इंच हम डार्ट के लिए लेंगे तो ये हो जाएगा 9 इंच और यहाँ पर 1.5 इंच मैंने मार्जिन लिया है। इसके साथ ही इन दोनों निशानों को मैं मिला दूंगी। अब यहाँ पर 3 इंच का पर मैंने एक निशान लगाया और इसे मैंने यहाँ पर मिला दिया। आप इसके लिए फ्रेंच कर्व का भी यूज कर सकती हैं। अब इसके साथ ही मैं यहाँ पर नेक लूँगी और ये बैक का पीस है। मैं यहाँ 3 इंच पर नेक का निशान लगाऊंगी और इसकी जो गहराई है वो मैं सिर्फ लूँगी हाफ इंच। तो यहाँ से मैंने इसका शेप लगा दिया है। अब आपको यहाँ पर आर्म होल पर शोल्डर डाउन करने हैं, तो ये मैं कई बार बता चुकी हूँ। coller blouse होता है उसमें हम शोल्डर डाउन आर्म होल की साइड ही करते हैं। तो मैंने यहाँ एक इंच लिया है। आप एक या पौन इंच जितना शोल्डर डाउन ज़रूरी में करें, जिससे कि यहाँ पर झोल नहीं आती है, शोल्डर की साइड पर जो सल आते हैं ना वो नहीं आते हैं। तो इस तरह से बैक का पीस मैंने ड्रॉ कर लिया है। अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ से मैंने बैक का पीस कट कर लिया है। अब इसी पीस को मैं रखूँगी यहाँ फ्रंट की साइड और यहाँ की साइड आपको हाफ इंच का मार्जिन छोड़ना है, जो कि हम आई हुक की पट्टी के लिए लेते हैं। तो इसे सेट करेंगे हम और सेम इसी तरह से इसे ड्रॉ कर लेंगे। तो देखिए ये मैंने पूरा ड्रॉ कर लिया है। अब मैं इसे हटा दूंगी। अब यहाँ से आपको अगर आप प्रिंसेस कट बना रहे हैं तो वो शेप आप लगा सकते हैं, आप बेल्ट ब्लाउज बना रहे हैं तो वो शेप लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर बना रही हूँ प्रिंसेस कट और प्रिंसेस कट के कई वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हूँ कि किस तरह से लेना है, तो आप वैसे भी समझ सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं इसकी एक इंच लंबाई बढ़ा लूँगी क्योंकि ये प्रिंसेस कट है। तो यहाँ से मैं प्रिंसेस लाइन का निशान लगा लेती हूँ, जैसे कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में आपको बता रखा है।
तो देखिए इस तरह से मैंने ये ड्रॉ कर लिया है। अब मैं इसे कट करती हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर फ्रंट का पीस और बैक का पीस ड्रॉ कर लिया है। तो मैं यहाँ पर फ्रंट के पीस में आपको बताती हूँ कि नेक हम कितना लेंगे। ये यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने एट इंच पर निशान लगाया है, यानी मैं इसका नेक ले रही हूँ सेवन इंच और क्रॉस में ये है एट इंच। तो हम यहाँ से इसे कट कर लेते हैं। अब देखिए फ्रंट और बैक के पीस कट हो गए, लेकिन अभी मैंने इसकी प्रिंसेस लाइन कट नहीं की है। अब हम इसे रखेंगे अपने मेन फैब्रिक पर, फिर उसे कट करेंगे। तो हम देखते हैं कि ये जो मेरा मेन फैब्रिक है ये डबल फोल्ड है और ये कपड़ा मेरे पास 75 सेंटीमीटर ही है, क्योंकि मैं coller blouse में बना रही हूँ एल्बो स्लीव्स, और एल्बो स्लीव्स के साथ हम इसमें कॉलर भी लगाएंगे तो आपको चाहिए एक मीटर कपड़ा। ये तो 75 सेंटीमीटर है, तो मैंने इसी तरह का एक और ले लिया है। ये भी साड़ी में से निकला हुआ पीस है, ये भी 75 सेंटीमीटर है, बल्कि ये 70 सेंटीमीटर है। तो मैं इन दोनों को मिलाकर एक ब्लाउज़ बनाऊंगी कॉलर वाला, जिसकी ड्राफ्टिंग मैं आपको अभी बता रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमने ये रखा बैक का पीस और उसके साथ ही यहाँ पर वैसे तो मैं इस तरह से ले लेती हूँ, और चूंकि ये कपड़ा कम है, 75 सेंटीमीटर ही है, तो मैं इसे यहाँ से रख लूँगी, या आप इसे इस तरह से रख लीजिए जिससे कि हमारा ये वाला कपड़ा ना पूरा एक जैसा निकल आए। तो मैंने ये फ्रंट और बैक के पीस यहाँ सेट कर लिए हैं और अब मैं यहाँ से इसकी कटिंग कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ से फ्रंट और बैक के पीस निकाल लिए हैं। अगर आप स्लीव्स शॉर्ट लेना चाहते हैं तो आप इसमें से भी निकाल सकते हैं, अगर आपको स्लीव्स लॉन्ग बनानी है तो हम दूसरे कपड़े में से निकालेंगे। और मैं यहाँ पर 11 इंच की स्लीव्स बनाऊंगी तो मैं दूसरे कपड़े में से स्लीव्स निकालूंगी। तो यहाँ से मैं इसे फोल्ड करूँगी 9.5 पर। ये चौड़ाई मैंने ले ली है 9.5। अब यहाँ से इसका ये एक्स्ट्रा कपड़ा निकालने के बाद यहाँ से लंबाई देखिए मैं ले रही हूँ 12 इंच लंबाई, क्योंकि मैं यहाँ से भी फोल्ड करूँगी और यहाँ से भी सिलाई में जाएगी। तो ये मैंने इसे डबल फोल्ड कर लिया है। अब मैं यहाँ से स्लीव्स की ड्राफ्टिंग करती हूँ। तो यहाँ से मैंने लिया 3.5, डेढ़ इंच हम इसमें से स्ट्रेट लेंगे और उसके बाद इस शेप को लगा लेंगे। और स्लीव्स की ड्राफ्टिंग मैं कई वीडियो में बता चुकी हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ से फ्रंट की शेप लगा लूँगी।
इस तरह से ये स्लीव्स की कटिंग हो गई है। और देखिए, इस स्लीव्स में से क्या होता है, सिलाई के बाद भी यहाँ से कपड़ा निकलता है। तो आप या तो सिलाई होने के बाद पूरा blouse तैयार हो जाए, उसमें इंटरलॉक कर लें, या फिर आप आप अस्तर भी लगा लें स्लीव्स में, जिससे कि यहाँ पर जब हम इसके आर्म होल के साथ इसे सिलेंगे तो मजबूत हो जाता है अस्तर लगने के बाद। तो ये मेरा फ्रंट बैक और इस तरह से स्लीव्स कट हो गई है और इसका हम कॉलर कट करेंगे जब हमारा blouse तैयार हो जाएगा। तो अब हम यहाँ इसकी सिलाई स्टार्ट करेंगे। तो अब देखिए, मैं यहाँ पर सिलाई शुरू करूँगी। इसके लिए मैं बैक का पीस तैयार कर लेती हूँ। तो बैक का पीस तैयार करने के लिए पहले इन दोनों पीस को मैं एक दूसरे के अपोजिट रखूँगी। यहाँ से सिलाई लगाऊँगी, उसके बाद इसे पलट लूँगी। पलटने के बाद इसे चारों तरफ से अटैच करेंगे और हम यहाँ डाट लगा लेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पर बैक का पीस तैयार कर दिया है, डाट लगा लिए हैं और इसे चारों तरफ से अटैच कर लिया है। अब हम फ्रंट का पीस रेडी करेंगे। तो पहले तो मैं इसे एक जैसा रखूँगी और इसका जो प्रिंसेस लाइन है उसे कट करूँगी। तो देखिए, मैं इसे यहाँ सेंटर पे से कट करती हूँ। अब आपको क्या करना है कि इसे इसके साथ एज इट इज़ जोड़ लेना है और यहाँ पर हम इसके साथ इसे अटैच करेंगे। उससे पहले आपको क्या करना है, अस्तर के जो कपड़े हैं उनके ऊपर आपको यहाँ कैनवास लगाना है, क्योंकि मेरा ये कपड़ा काफ़ी पतला है। तो पहले मैं यहाँ कैनवास की एक पट्टी चिपका लूँगी, उसके बाद इसे रखकर अपोजिट फोल्ड करूँगी। देखिए, यहाँ मैंने इन दोनों को एक दूसरे के साथ अटैच कर लिया है और इसके साथ ही जो मैंने साइड के पीस आपको बताए थे ना, वहाँ पर मैंने ये कैनवास की पट्टी इस तरह से चिपका ली है। देखिए, हमने इसका ये कॉर्नर बनाया है। पहले मैंने यहाँ से यहाँ लगाई पट्टी और उसके बाद ये। अब इस तरह से ये क्या थोड़ी सी थिक हो गई है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि ये जो मेरे पास पीस हैं, इन्हें मैं एक दूसरे के अपोजिट रखूँगी इस तरह से और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लूँगी। उसके बाद हम इसमें हल्के हल्के कट लगाकर इसे पलट लेंगे और चारों तरफ से अटैच कर लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैंने इसे पलट लिया है और देखिए यहाँ पर ये थिकनेस आ गई है ना, और इसके बाद हमने इसे चारों तरफ से अटैच कर लिया है। अब वही सिंपल काम इन दोनों को आपको अटैच करना है। नीचे से हमें इसका बॉटम कंप्लीट करना है और उसके बाद हमने जो बैक का पीस तैयार करके रखा था उसके शोल्डर जॉइन करेंगे और जो स्लीव्स मैंने कट की थी वो स्लीव्स में अटैच कर दूंगी। तो ये सारे नॉर्मल जो मैं हर वीडियो में अपने ये सब काम बताती हूँ, ये सारे काम करके मैं आपको blouse दिखाती हूँ कि उसका किस तरह से लुक आया है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पर इन दोनों को जॉइन करके शोल्डर यहाँ पर अटैच कर लिए हैं, उसके साथ मैंने स्लीव्स अटैच कर ली है और मैंने फ्रंट के पर्दे में ये पट्टी भी लगा ली है, है ना। अब इस तरह से हमारा जो नॉर्मल blouse में काम होता है वो कंप्लीट हो गया है। अब मुझे इसमें लगाना है कॉलर। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ से इसे बराबर से पकड़ेंगे और ये देखिए शोल्डर से शोल्डर मैंने यहाँ, ये मेरा बैक पीस का सेंटर है इस तरह से, और यहाँ जो फ्रंट का नेक है ना वहाँ पर कॉलर मुझे लेना है तीन इंच तक। मैंने तीन इंच यहाँ ले लिया है। अब हम इस कॉलर को पूरा मेज़र कर लेते हैं। यहाँ से तो ये थ्री इंच है और ये पूरा मैंने मेज़र किया, ये मेरा आ रहा है थर्टीन पॉइंट फाइव। तो अब मैं इसे एक साइड रखूँगी और कॉलर रेडी करूँगी। तो अब आपको कॉलर कट करना है थर्टीन पॉइंट फाइव का। तो यहाँ से डबल फोल्ड आपको कितना लेना है, कॉलर तो हमको बनाना है थर्टीन पॉइंट फाइव, लेकिन मैं उसमें एक एक इंच बढ़ा लूँगी दोनों साइड से। तो मैं यहाँ पर अभी सिक्सटीन इंच का ले लूँगी, तो उसका हाफ होगा एट इंच। मैंने यहाँ एट इंच ले लिया और यहाँ से इसे मैंने डबल फोल्ड किया। अब इसकी चौड़ाई मैं ले रही हूँ फोर इंच की। इस पट्टी को मैं यहाँ से कट कर लूँगी। यहाँ पर मेरे पास, तो यहाँ पर मेरे पास ये सिक्सटीन इंच चौड़ा लंबाई और फोर इंच चौड़ाई की पट्टी है। इसे मैंने किया डबल फोल्ड। यहाँ से हल्की सी हम गुलाई देंगे, तो यहाँ से मैं एक इंच ऊपर करूँगी और इसे हम मिला लेते हैं। इस तरह से शेप लगा लेंगे। अब मैं इसे मेज़र करूँगी थर्टीन पॉइंट फाइव का हाफ। तो यहाँ तक तो हमारा ये है। तो देखिए यहाँ से मैंने इसे एक इंच तिरछा कर दिया। अब मैं इसे कट करती हूँ। हल्का सा मैंने इसे इधर से भी शेप लगा दिया है, बिल्कुल हल्का सा। तो बहुत ही इजी तरीके से मैंने इस कॉलर की कटिंग की है। तो अभी इसे मैं चिपकाऊंगी अपने फैब्रिक के ऊपर। पहले यहाँ पर मैं इसे चिपका लेती हूँ और चूंकि ये कपड़ा पतला है तो मैं इसके साथ-साथ एक अस्तर के कपड़े की भी पट्टी रखूँगी और उसे इसके साथ ही अटैच करूँगी। देखिए मैंने इसके साथ अस्तर का कपड़ा भी रख लिया है और अब हम इस नीचे से इसकी शेप के हिसाब से कपड़ा कट कर लेंगे। अब आपको ये कपड़ा भी इसके अंदर फोल्ड करना है और प्रेस करनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पर प्रेस कर ली और पिन लगा ली है। अब आपको क्या करना है कि इसे इस तरह से हम उठाएंगे और यहाँ से सिलाई लगाएंगे। ये वाला हिस्सा आपको छोड़ना है जितना मैंने फोल्ड किया है। यहाँ से सिलाई लगाएंगे ऐसे करके यहाँ तक हम पक्की सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ से पूरे में सिलाई लगा ली है और अब हम यहाँ पर हल्के हल्के कट लगा देंगे। ये एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने कट कर दिया और अब मैं इसे सीधा कर लेती हूँ। अब देखिए अब वापस हम इसके ऊपर प्रेस करेंगे। हमारा ये वाला पीस फ्रंट की साइड रहेगा। इस सिलाई को बिल्कुल सेंटर में रखेंगे और ये जितना कपड़ा है ना यहाँ एक्स्ट्रा, इसे भी इसके बराबर में ही आपको फोल्ड करना है और प्रेस करनी है। तो यहाँ इस तरह से मैं इसे भी फोल्ड करके इसके बराबर में रखकर इस तरह से प्रेस कर लूँगी और पूरी क्रीज बना लूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ से भी इसे फोल्ड कर लिया और यहाँ से पीछे की साइड से भी मैंने इसे प्रेस से फोल्ड कर लिया। अब हमारा ये कॉलर तैयार है और ये जो कैनवास है ना, ये इसका फ्रंट साइड है। अब जो blouse मैंने यहाँ तैयार करके रखा है उसमें हमें इसे अटैच करना है। हम इसका सेंटर पॉइंट लेंगे। जैसा कि आपको पता है कॉलर लगाने में हम हमेशा सेंटर पॉइंट ले लेते हैं एक, और ये इसका सेंटर पॉइंट है।
अब आपको इस कॉलर को, क्योंकि ये Shirt Collar है तो इसे इस तरह से लगाना है कि इसका जो कैनवास वाला हिस्सा है ना, ये बाहर की साइड है, मतलब ये इस तरह से आएगी। जो कैनवास है वो बाहर की साइड रहेगा। यहाँ से इसे अटैच करना है। ये जो इसका सेंटर पॉइंट है, इस कपड़े को इसके अंदर, क्योंकि हमने फ्रंट और बैक दोनों साइड से ये फोल्ड कर लिया है ना, तो इस कपड़े को इसके अंदर इस तरह से हम रखेंगे। और देखिए ये बिल्कुल मेरा जो निशान मैंने लगाया था ना थ्री इंच पर, बिल्कुल वहाँ आया है। और यहाँ से ये ओपन रखा था हमने इतना, तो ये मैंने यहाँ इस तरह दबाया और इसे पिन अप किया। तो आपको है ना सिलाई इस तरह से लगानी है। हम बाहर की साइड से सिलाई लगाएंगे जिससे कि फिनिशिंग के साथ हमारी सिलाई दिखे। और वो सिलाई इस तरह लगानी है कि हमारा ये वाला पोर्शन भी उसके अंदर सिलाई हो जाए। और मेरे ये दोनों चीज़ें वैसे तो बराबर हैं, तो मैं यहाँ सिलाई लगाऊंगी ना तो ये कपड़ा भी उसमें दबाव में आ जाएगा और ये कपड़ा भी। तो मैं इस साइड का कॉलर भी जॉइंट कर लेती हूँ। तो ये देखिए ये सीधा कॉलर इस तरह से लगेगा। पीछे से भी मेरा सेंटर से सेंटर मिक्स है, मैच है। और यहाँ से मैं बाहर की साइड से सिलाई चलाती हूँ और इस कॉलर को मैं अटैच कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये कॉलर अटैच कर दी है और यहाँ मैंने दो पैरेलल सिलाई चलाई हैं जिससे कि मेरा कॉलर पीछे की साइड से भी पूरा अटैच हो जाए और इसका जो मार्जिन है ना वो भी दबाव में आ जाएगा। तो यहाँ हमारा कॉलर पूरा फिट हो गया है। अब बस आपको क्या करना है कि इसकी फिटिंग करनी है। तो सिंपल हम जैसे कि हमेशा फिटिंग करते हैं, आपका जो भी नाप हो उस हिसाब से आप मेज़र करिए और यहाँ से यहाँ तक फिटिंग करेंगे। तो ये जो कपड़ा होता है ना बेंगलोरी सिल्क, इसमें हमेशा धागे बहुत निकलते हैं। तो इसकी फिटिंग या हर ब्लाउज की फिटिंग आप इस तरह से कीजिए कि पहले आप सीधी साइड से सिलाई लगाइए इस तरह से। तो इसे बोलते हैं गुम सिलाई। तो पहले हम सीधी साइड से सिलाई लगाएंगे और उसके बाद हम पलट के अंदर से जब फिटिंग करेंगे ना तो ये सिलाई अंडरग्राउंड हो जाएगी। तो मैं इसी तरह से इसकी फिटिंग कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने पहले सीधी साइड से फिटिंग करी, उसके बाद मैंने पलट कर फिटिंग कर दी है। तो इसमें जो है वो अंडरग्राउंड सिलाई हो गई है। अब देखिए मैं इसे सीधा करके आपको बताती हूँ। अब आपने देखा इसमें कि हमने यहाँ पर अभी कोई पट्टी नहीं लगाई है, तो आप चाहें तो इसके जो ये कॉर्नर हैं ये नीचे से हम इसे बराबर करके रखेंगे और आप चाहें तो यहाँ इसका जो ये कॉर्नर मैंने बनाया है ना यहाँ तक आप चेन लगा सकते हैं। और अगर आपको चेन नहीं लगाना है तो मैंने इसके अंदर जो कैनवास लगाया है इसलिए यहाँ से ये थिक है पट्टी, तो आप एक साइड हुक लगाइए और एक साइड आप आई की पट्टी सिल लीजिए। तो आई की पट्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक अस्तर का कपड़ा लिया है, उसके साथ ही एक मैन फैब्रिक का कपड़ा लिया है। अब इसे आपको ऊपर और नीचे दोनों साइड से फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करने के बाद आप चाहें तो इसे पाइप बनाकर पलट लीजिए, जिससे कि यहाँ से भी इसके धागे अंडरग्राउंड चले जाएंगे। उसके बाद हम इस पट्टी को यहाँ रखेंगे और नीचे तक सिलाई कर देंगे।
तो यहाँ इस तरह से मैं आई की पट्टी तैयार कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये पट्टी ऊपर नीचे से फोल्ड कर दी और इसके अंदर सिल दी है, यानी अब आपको यहाँ हुक लगाने हैं और यहाँ आई लगानी है। तो देखिए इस तरह से ये ब्लाउज की स्टिचिंग कंप्लीट हो गई है और आप देख सकते हैं कि इसका जो लुक है वो इस तरह आया है।
कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं।
अगर आपको वीडियो और अगर वीडियो पसंद आए तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। इसी के साथ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।